गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में। हाल ही में एक नया वैकेंसी आया हुआ है 2021 का, तो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सेलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, finally CGCRI की तरफ से एक नया वैकेंसी आया हुआ है 2021 का, जो कि आपका एक सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। ठीक है, बात की जाए इसमें आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो कोई भी 12th पास, कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। आपका मिनिमम 12th पास तो होना ही चाहिए। ठीक है, सैलरी की अगर हम लोग बात करें तो अड़तीस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पे आपका मिनिमम सैलरी रहेगी, प्लस दूसरे जो अलाउंसेस होते हैं, अदर अलाउंसेस, वो भी आपको इसमें प्रोवाइड की जाएंगी। तो बहुत सारी सैलरी आपकी होने वाली है। ठीक है, बात की जाए इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस की, तो इसमें आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है, और टेस्ट होने वाला है। बाकी इसमें आपका कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला है, सबसे अच्छी बात है ये। ठीक है, और सबसे मेन बात इस वैकेंसी की सबसे अच्छी बात है कि ये आपका जो है सारे के सारे लोकेशन के लिए है, मतलब ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वैकेंसी को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ऐसी वैकेंसी आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी। बहुत ही रिसर्च करके, बहुत खोज खाज के जो है आपके लिए वैकेंसीज लाता हूँ, तो इसलिए ज़रूर से इसके लिए अप्लाई करिएगा। बहुत अच्छा वैकेंसी आया हुआ है। तो चलिए मैं आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे जाके दिखाता हूँ कि किन किन पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है और किस तरीके से आपको इसके लिए अप्लाई करना है। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं, हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इस पर पहुंच सकते हो, इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। ओके, और इसको अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्लिक करके अप्लाई भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं CSIR Central Glass and Ceramic Research Institute Kolkata, इसके लिए वैकेंसी आया हुआ है 2021 का। इसकी तरफ से आपका वैकेंसी आया हुआ है, जो कि आपका सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। लेकिन आपका जो जॉब लोकेशन रहेगा वो कोलकाता में ही रहेगा। बाकी सारे के सारे स्टेट के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे, इसलिए ये मैं वैकेंसी लाया हूँ। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है 15 अगस्त 2021 है, तो जितना जल्दी हो सके इस जॉब के लिए अप्लाई कर ही दीजिएगा। इसमें आपका जो है अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी आया हुआ है। सबसे पहला जो आपका पोस्ट है जूनियर स्टेनोग्राफर हिंदी या इंग्लिश। ठीक है, इसके लिए आपका टोटल 5 पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है। इसमें आपका मैक्सिमम एज लिमिट जो है 27 साल दिया गया है, 27 साल वाले मैक्सिमम अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है एज पर गवर्नमेंट रूल। ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो इसमें आपका कोई भी 12th पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। बस आपकी जो है कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड होना चाहिए, ओके, और आपको जो है स्टेनोग्राफी का नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर पे, तभी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात की जाए इसमें आपका सैलरी की, तो अड़तीस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पे आपका सैलरी रहेगा, प्लस दूसरे अलाउंसेस भी आपको मिलने वाले हैं।
दूसरा जो पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट जनरल, इसके लिए आपका सात पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है। मैक्सिमम एज लिमिट इसमें अट्ठाईस साल दिया गया है और इसमें भी आपका कोई भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। बस इसमें आपका टाइपिंग स्पीड होना 35 word per minute in English और 30 word per minute in Hindi, ठीक है, तभी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तब भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन तक आपको जो है सीख लेना चाहिए, आपकी टाइपिंग स्पीड होना चाहिए, ठीक है। बात की जाए इसमें आपका सैलरी की तो thirty thousand rupees per month यहाँ पे आपका सैलरी रहेगा। उसी प्रकार से junior secretariat assistant F and A का वैकेंसी आया हुआ है, टोटल तीन पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है। इसमें भी आपका मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल दिया गया है। इसमें भी आपका कोई भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। इसमें आपका टाइपिंग स्पीड मांगा गया है thirty five word per minute in English और thirty word per minute in Hindi, ठीक है। इसमें आपका सैलरी की अगर हम लोग बात करें तो thirty thousand rupees per month यहाँ पे आपका सैलरी रहेगा। लास्ट में जो वैकेंसी आया हुआ है junior secretariat assistant stores and purchase, इसके लिए आपका तीन पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है। इसमें आपका एज लिमिट मैक्सिमम अट्ठाईस साल दिया गया है। इसमें भी आपका सेम क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास होना, आपकी टाइपिंग स्पीड होना thirty five word per minute English और thirty word per minute in Hindi, ठीक है। और यहाँ पे इसकी सैलरी की अगर हम लोग बात करें तो thirty thousand rupees per month यहाँ पे आपका सैलरी रहेगा। बाकी सैलरी के अलावा कौन कौन से अलाउंसेस दिए जाएंगे पूरी लिस्ट यहाँ पे दी हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। डी ए, एच आर ए सब कुछ मिलेगा यहाँ पे आपको देख सकते हैं। उसके बाद एक और बेनिफिट यहाँ पे आपको मिलेगा पेंशन का, ठीक है। पेंशन स्कीम भी यहाँ पे है तो वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि these positions are open only to Indian nationals, मतलब पूरे के पूरे इंडिया के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ कोलकाता वाले ही नहीं, पूरे के पूरे इंडिया के कैंडिडेट इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट इस पोस्ट के लिए आपका जो है टाइपराइटिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पे, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पे। उसके बाद आपका एक टेस्ट होगा online test, mental ability test paper one, और दूसरा जो है general awareness and general language का क्वेश्चन का पेपर रहेगा, ठीक है। मतलब दो पेपर रहेंगे बस, उसी के बेस पे इसमें आपका सिलेक्शन होने वाला है। फिर आपका कोई इंटरव्यू नहीं, कुछ नहीं। जो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वो आपका क्वालिफाइंग नेचर में होगा, उसका कोई ज़्यादा लेना देना नहीं होगा, लेकिन जो आपका पेपर रहेगा बस उसी के बेस पे सिलेक्शन होगा। तो कितना आसान है इस जॉब को पाना, तो ज़रूर से इसके लिए अप्लाई करिएगा दोस्तों। जूनियर स्टेनोग्राफर का भी आपका सेम रहेगा, टाइपराइटिंग टेस्ट होगा या स्टेनोग्राफी का टेस्ट होगा कंप्यूटर पे, ठीक है, प्रोफिशिएंसी टेस्ट के साथ, और आपका एक जो है ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसी के बेस पे इसमें आपका सिलेक्शन होगा। जैसे कि मैंने आपको प्रोसेस बता दिया, पूरा का पूरा सेम यहाँ पे प्रोसेस होने वाला है, ठीक है, पेपर आपका सेम रहने वाला है। तो बस पेपर क्वालिफाई करो और यहाँ पे जॉब लगाओ परमानेंट, वो भी बहुत अच्छा सैलरी के साथ। तो ज़रूर से इसके लिए अप्लाई करिएगा। आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पेपर यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। लेकिन जो इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर रहेगा वो आपका नहीं रहेगा, वो आपका इंग्लिश में ही रहेगा। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं।
एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो हंड्रेड रुपीज़ इसमें एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है और जो S C S T woman candidate है उनको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। ध्यान दीजिएगा, अगर आप जनरल कैटेगरी के हो, ओबीसी कैटेगरी के हो या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हो, वुमेन हो, तो आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी। बाकी सारे के सारे कैटेगरी के लिए एस सी एस टी को छोड़ के हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी लगेगी। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा। तो पंद्रह अगस्त तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। बाकी पूरा का पूरा डिटेल वीडियो मैंने आपके लिए बता दिया है कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.